So guys finally the wait is over, जहां पे Redmi ने लॉन्च किए अपने बड्स 5 2999 की प्राइस में। एंड ये जो बड्स है ना यहाँ पे 46 dB active noise cancellation के साथ आता है। एंड पहले से ही हम लोग कंप्लेन कर रहे थे कि Xiaomi हो गया, Redmi हो गया, अपना एक डेडिकेटेड ईयरबड्स के लिए ऐप प्रोवाइड नहीं करते। ऐसा नहीं है गाइस, इस पर्टिकुलर बड्स के साथ यहाँ पे आपको Xiaomi earbuds का एक डेडिकेटेड एप्लीकेशन भी देखने मिलता है। सो गाइस सारी चीजों के बारे में जानेंगे, बने रहिए हमारे साथ। चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कीजिए एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। तो गाइस कुछ इस तरीके का बॉक्स पैकेजिंग आपको देखने मिलता है। एंड बॉक्स को ओपन करते सबसे पहले यहाँ पे काफी बढ़िया पैकेजिंग में वो एक्चुअल redmi buds 5 आपको देखने मिलता है। यहाँ पे हमारे पास फ्यूजन व्हाइट कलर में ये बड्स है। उसी के साथ यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंटेशन वर्क देखने मिलता है। फिर यहाँ पे उन्होंने एडिशनल ईयर टिप्स प्रोवाइड किए and finally type A to type C charging cable. So guys यहाँ पे हमारे पास फ्यूजन व्हाइट कलर में ये पर्टिकुलर यूनिट है। एंड यहाँ पे केस को ओपन करते अंदर की तरफ यहाँ पे आपको काफी बढ़िया एलईडी स्ट्रिप लाइट देखने मिलती है व्हाइट कलर की। बाहर की तरफ यहाँ पे आपको Redmi की ब्रांडिंग देखने मिलती है। एंड साइड में यहाँ पे उन्होंने रीसेट बटन प्रोवाइड किया। आगे की तरफ टाइप सी चार्जिंग पोर्ट आपको देखने मिलता है। तो गाइस टू ट्रिपल नाइन के प्राइस के हिसाब से बिल्ड सुपर्ब निकल के आते हैं। एंड यहाँ पे जो ईयरबड्स उन्होंने प्रोवाइड किया ना वो आपको वैक्यूम टाइप देखने मिलते हैं, जहां पे आपको 12.4 mm के Dynamic Drivers देखने मिलते हैं SBC and double AC codec support के साथ। ये जो ईयरबड्स है बेस्ड है ब्लूटूथ वर्जन 5.3 पे। एंड यहाँ पे जो सिंगल ईयरबड है ना उसके अंदर आपको दो माइक्स देखने मिलते हैं, मतलब दोनों भी ईयरबड्स में मिला के टोटल चार माइक्स आपको देखने मिलेंगे। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम फिटिंग की बात करते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फिट आपको देखने मिलता है। अगर फिटिंग कंफर्टेबल नहीं है तो जो एडिशनल ईयर टिप्स है ना उनकी हेल्प से आप फिटिंग कंफर्टेबल कर सकते हो। पेयरिंग की अगर मैं बात कर रहा हूँ, गूगल का फास्ट Pair ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिलता है। एंड यस यहाँ पे आपको एप्लीकेशन डाउनलोड का भी एक ऑप्शन है जहां से आप Xiaomi earbuds के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस डेफिनेटली साउंड टेस्ट की बातचीत तो यहाँ पे बनती है। सो यहाँ पे हमने इंडोर्स में एंड आउटडोर्स दोनों भी सिनारियोज में यहाँ पे हमने साउंड को एक्सपीरियंस किया। सो गाइस साउंड यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग मुझे लगा। हालांकि गाइस ओवरऑल मैं बैलेंस साउंड बोल सकता हूँ। बेस वाला पार्ट है ना बेटर हो सकता था, बट टू ट्रिपल नाइन के प्राइस के हिसाब से साउंड मुझे बढ़िया लगा। आउटडोर्स में यहाँ पे हमने ANC को टर्न ऑन किया था, लॉन्ग प्रेस करते यहाँ पे ANC टर्न ऑन हो जाता है। 46 dB का ANC आपको देखने मिलता है। बहुत हद तक जो बैकग्राउंड साउंड है वो कैंसिल आउट हो जाता है। एंड आउटडोर्स में भी आप म्यूजिक को बहुत ही बढ़िया तरीके से एंजॉय कर सकते हो। एंड अगर आपको साउंड को इक्वलाइज करना है तो यहाँ पे जो ऐप है ना उसके अंदर आपको फोर EQ मोड्स देखने मिलते हैं। सो, उस हिसाब से आप साउंड को EQ कर सकते हो, बट यस कस्टम इक्वलाइजेशन का ऑप्शन देखने नहीं मिलता।
ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार।
सो गाइस साउंड के बारे में अगर मैं इन डेप्थ बात कर रहा हूँ ना तो यहाँ पे मिड्स अच्छे हैं, ट्रेबल वाला पार्ट अच्छा निकल के आता है, बेस बेटर हो सकता था, बेस बढ़िया है बट ट्रेबल के मुकाबले ना बेस इतना बढ़िया निकल के नहीं आता। कंफ्यूज हो गए क्या जो मैंने बोला या समझ में आया?
समझ रहे हैं ना आप?
लेकिन सुन के अच्छा लगा।
एंड गाइज यहाँ पे ईयरबड के साइड में आपको टच सेंसिटिव एरिया देखने मिलता है। सो गाइज यहाँ पे अगर आप डबल टैप कर रहे हो तो यहाँ पे म्यूजिक को आप प्ले या फिर पॉज कर सकते हो। ट्रिपल टैप प्रेस करते आप नेक्स्ट ट्रैक या फिर प्रीवियस ट्रैक पे स्विच हो सकते हो। एंड सिंगल टैप पे यहाँ पे आप volume up and volume down भी कर सकते हो। एंड गाइज यहाँ पे कॉलिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आउटडोर्स में मैंने एक साउंड रिकॉर्ड किया है, सो उससे आपको पता चलेगा कि इसकी कॉलिंग कैसे निकल के आती है।
सो गाइस यहाँ पे जो भी ऑडियो आप सुन पा रहे हो ना, ये मैं आउटडोर्स में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। डेफिनेटली यहाँ पे विंड ब्लो हो रही है, लोग यहाँ पे बैकग्राउंड में बात कर रहे हैं, शायद आपको कंस्ट्रक्शन कार्स का भी साउंड सुनने मिले, तो इससे आपको पता चलेगा कि इसके माइक्स आउटडोर्स में एग्जैक्टली कैसे वर्क करते हैं।
सो गाइस आउटडोर कॉलिंग के लिए भी यहाँ पे साउंड बढ़िया निकल के आता है। उसी के साथ यहाँ पे आपको डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी भी देखने मिलती है, साइमल्टेनियसली दो डिवाइसेस यहाँ पे आप कनेक्ट कर सकते हो। एंड गाइस अभी हम देखते हैं इन शॉर्ट Xiaomi earbuds application के यूआई को। सो गाइस ये है Xiaomi earbuds application and सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे बड्स की बैटरी लाइफ आपको देखने मिलती है, केस की भी बैटरी लाइफ आपको देखने मिलती है। यहाँ से आप ANC को टर्न ऑन कर सकते हो। एंड यस गाइस जब भी आप वेयर कर रहे हो तभी यहाँ पे ANC turn on हो जाता है। जेस्चर कंट्रोल में आप यहाँ पे सारे टच कंट्रोल को कस्टमाइज कर सकते हो आपके हिसाब से। फिर गाइस यहाँ पे ऑडियो इफेक्ट में आप देख सकते हो आपको यहाँ पे इक्वलाइजेशन मोड्स देखने मिलते हैं। तो अभी मैं इसे वेयर करता हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको चार इक्वलाइजेशन प्री बिल्ड मोड्स देखने मिलते हैं। कस्टम इक्यू का ऑप्शन यहाँ पे उन्होंने प्रोवाइड नहीं किया है। फिर गाइस नीचे की तरफ आपको एडिशनल सेटिंग्स देखने मिलता है जहाँ पे इन ईयर डिटेक्शन हो गया, dual device connectivity, take automatic calls, ये सारे फंक्शंस यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं। फर्मवेयर अपग्रेड का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। फाइंड माय ईयरफोन्स का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिलता है जो बहुत ही बड़ी बात है। एंड यस यहाँ पे आप राइट लेफ्ट ईयरबड को अलार्म ट्रिगर कर सकते हो। एंड फिर गाइज यहाँ पे आपको अबाउट द डिवाइस का ऑप्शन देखने मिलता है। सो गाइज काफी बढ़िया एप्लीकेशन यहाँ पे उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड गाइज यहाँ पे बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे सिंगल ईयरबड के अंदर आपको 54 mAh की बैटरी देखने मिलती है, केस के अंदर 480 mAh की बैटरी। सो यहाँ पे ANC turn on करके आपको 25 से लेके 30 आवर्स का Playback Time देखने मिलेगा एंड ANC turn off करके 35 आवर्स का Playback Time. तो गाइज बैटरी बैकअप बढ़िया निकल के आती है। उसी के साथ यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी भी देखने मिलती है। एंड यहाँ पे जो ईयरबड्स है ना IP54 water and dust resistance के रेटिंग के साथ आते हैं। सो गलती से पानी स्प्लैश हो जाता है, टेंशन मत लीजिए। तो गाइस ओवरऑल है ना टू ट्रिपल नाइन के प्राइस के हिसाब से बढ़िया ईयरबड्स है। बट यस एक चीज यहाँ पे नहीं है इस पर्टिकुलर ईयरबड्स के अंदर जो है गेमिंग मोड। सो यहाँ पे एज सच उन्होंने कुछ गेमिंग मोड के बारे में नहीं बताया। अगर गेमिंग मोड दिया होता तो बेटर हो सकता था। बट गाइज वही है ना, हम लोग के जो कंप्लेंट्स थे वो सारे फीडबैक यहाँ पे Xiaomi ने लिए एंड यहाँ पे redmi buds 5 के अंदर इम्प्लीमेंट किए, जहाँ पे आपको बढ़िया डिजाइन देखने मिलती है। टच कंट्रोल्स में वॉल्यूम का जो कंट्रोल है उसे ऑप्टिमाइज किया है। ऐप का जो एक फीडबैक था वो भी उन्होंने लिया है। सो यहाँ पे आपको डेडिकेटेड ऐप भी देखने मिलता है। ओवरऑल गाइस टू ट्रिपल नाइन की प्राइस के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी है। आपको ये ईयरबड्स कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइए एंड रिक्वायर्ड जितने भी सारे लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।